ग्रीन विवाद के बाद ग्रीस फुटबॉल लीग ने लम्वित पिच पर आक्रमन करने के बाद पी ए ओ के के मालक ग्रीक रूसी व्यापारिवान सेवेडीस की गिरफतारी के लिए पुलिस ने वारंट जारी किया है। खेली और गोस वसिलीदीस के उपमंत्री ने समवादाताओं से कहा हमने चेंपेंशिप को ने लंबित करनी का फैसला किया है। वसिलीडिया ने कहा यह नए रूप रेखा के बिना फिर से शुरू नहीं होगा। वसिलीडिया ने कहा सरकार यूरोपीय यूरोपीय संगठन यूएफे के करीबी संपर्क में है। पुलिस ने P.O.K.K. मालिक ग्रीक रूसी व्यापारी वान सेवेडीस की गिरफतारी के लिए एक वारंट जारी किया है जिसके बाद उन्होंने पिछ पर आक्रमन किया अंगरक्षकों के साथ। एक नब्बेवे मिनिट का नाबालिक लक्षे पर एफ्री का सामना करने के लिए एक शीर्ष A.E.K. इथिन्स के खिलाफ। टेबल टाक्राव मैच को बादित किया गया क्योंकि लिए A.E.K. की टीम पिछ से निकल गई थी लक्षे को बाद में अनुमती दी गई थी। पॉक और A.E.K. लीग खिताब के लिए गर्दन और गर्दन की दौर में हैं। एक तमबाकू उद्योग पती उत्तरी बंदरगाव थिस्सलोनिकी में व्यापक होल्टिंग के साथ। सावेट साल ही में ग्रीस के शीर्षक बारों में से एक खरीडार। एथनो सुनहे से पास का राजनीतिक सहीयोगी माना जाता है। दो हवते पहले पी ए ओ के टमबा स्टेडियम में एक और माच विवाद से चेहनित किया गया था। जिसके बाद ओलुम्पिया आकोस के दौरे वाले प्रतिद्वन्दी ओलुम्पिया कोस के कोच पर खड़े खजानची रोल के बाद। खड़ा हो गया। मैच को छोड़ दिया गया था और पी ए ओ के को शुरू में तीन अंग दिये गए थे लेकिन अपील के फैसले को उलट दिया। झाले को चल प्रके खड़े खड़े और खड़े को बाद।